नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आप देख रहे हैं ए विद्या चैनल, चैनल नंबर 9 और, और आप सभी का स्वागत करती हूँ मैं रेणु भट्ट अपने इस live interactive phone in session में। अपने सभी देखने वालों को हम बता दें कि इस सत्र में हम बात करने वाले हैं संस्कृत के नवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए और हम उनके लिए एक बहुत ही रोचक पाठ लेकर आए हैं। पाठ का शीर्षक है जटायो शौर्यम् और जैसे कि आपको शीर्षक से समझ में आ रहा होगा कि इसमें जटायु के शौर्य के बारे में आपको बताया जाएगा। आपको बताएंगे हमारे विशेषज्ञ जो इस समय हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। चलिए उनसे परिचय लेते हैं। आप हैं डॉक्टर संगीता शर्मा, आप फैकल्टी ऑफ संस्कृत हैं जामिया मिल्लिया इस्लामिया नई दिल्ली से। मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है।
नमस्ते।
और बच्चों, अगर आपके मन में कोई भी प्रश्न आए, आप कुछ जानना चाहते हैं इस पाठ के बारे में या इस चरित्र के बारे में, तो आप बेझिझक अपनी सभी प्रश्न, अपने सभी सवाल हम तक पहुंचा सकते हैं फ़ोन कॉल के माध्यम से। आप हमें कॉल करेंगे हमारे टेलीफोन नंबर पर जो है double eight double zero double four zero double five nine, या फिर आप हमें ईमेल भी कर सकते हैं। हमारा ईमेल एड्रेस है D T H dot class nine at the rate C I T dot N I C dot I N. और इससे पहले कि हम ये सत्र शुरू करें, एक बहुत ज़रूरी सूचना हम आपके साथ साझा करना चाहेंगे regarding India's G twenty presidency. We are indeed very proud that India assumed G20 presidency and will convene the G20 Leaders Summit for the first time in the country in 2023. A nation that deeply committed towards democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in her history as it seeks to play an important role by finding pragmatic global solutions for the well-being of all. And in doing so, manifest the true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or we can say the whole world is one family. इस बहुत ज़रूरी सूचना के साथ चलिए शुरू करते हैं अपने आज का सत्र, जिसमें हम बात करेंगे जटायु शौर्यम इस विषय पर, इस शीर्षक पर। तो मैम सबसे पहले हम आपके पास आएंगे और आपसे जानना चाहेंगे इस शीर्षक का अर्थ क्या है?
आ, ये जो शीर्षक है वो बताता है जटायु का शौर्य, मतलब जटायु की वीरता। तो इस शीर्षक का मतलब है कि जटायु की वीरता, ऐसा।
हम्म, जी जी।
जी।
तो मैम ये तो बात हुई इस शीर्षक के बारे में, अर्थ भी आपने बताया कि क्योंकि जैसे शीर्षक को पढ़कर ही समझ में आता है कि इस चरित्र के बारे में बताया जाएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण चरित्र है।
जी।
अगर हम रामायण की बात करें तो जब हम रामायण की बात करते हैं तो दो तरह के रामायण हम उसका जिक्र हम यहाँ पे करना चाहेंगे, वाल्मीकि रामायण और बाद में हम दूसरी रामायण की भी बात करेंगे, लेकिन सबसे पहले वाल्मीकि रामायण के विषय में कुछ जानना चाहेंगे मैम।
जी। आ, वाल्मीकि रामायण, ये बहुत अच्छा प्रश्न है। बेसिकली हमारे बच्चों के लिए बड़ा ही महत्वपूर्ण है और हम लोगों ने आपके लिए हम यही प्रयास कर रहे हैं कि इस पाठ में हम श्लोक और श्लोकों का अर्थ या फिर अन्य प्रकार के जो हम सामान्य रूप से चर्चा करते हैं उससे कुछ विशेष आज करें। ये पाठ क्योंकि वाल्मीकि रामायण से संबंधित है तो हम वाल्मीकि रामायण के बारे में संक्षिप्त जानकारी लें। और जैसा कि रेणु जी ने पूछा भी कि वाल्मीकि रामायण जो है वो क्या है, तो वाल्मीकि रामायण एक ग्रंथ है जो वाल्मीकि ने लिखा था और जिसमें राम की कथा का वर्णन है। ये जो ग्रंथ है वो कुल मिला के सात कांडों में विभाजित है और इसमें चौबीस हज़ार श्लोक पाए हैं, पाए जाते हैं, जिसके अंदर राम की उत्पत्ति और राम का रावण के साथ युद्ध से लेकर राम का राज्य अभिषेक यहाँ तक आपको सारा वर्णन मिलता है। तो मैं बच्चों को संक्षिप्त में और क्या-क्या वाल्मीकि रामायण में है, क्या-क्या किस कांड में है, वो, वो बहुत छोटा आ, मैं बच्चों को बताना चाहूँगी, जिससे कि बच्चों को इसके विषय में कुछ विशेष जानकारी मिले। तो रामायण जो है उसका जो पहला कांड है वो है बालकांड।
जी।
बालकांड वो कांड है जहाँ पर राम का जन्म कैसे हुआ, जो यज्ञ के द्वारा कैसे राम की उत्पत्ति हुई, कैसे विश्वामित्र उनको ले गए दशरथ से मांग कर और उसके बाद उन्होंने वहाँ पर सुबाहु का और मारीच का जो सुबाहु का वध किया और ताड़का का वध किया और उसके बाद कैसे आगे जाकर वहाँ पर उनका विवाह होता है। तो बालकांड में इस तरीके की जो है वो कथा वस्तु मिलती है। और उसी तरीके से अगर आप आगे की बात करते हैं तो अयोध्या कांड है। अयोध्या कांड वो कांड है जहाँ पर राम की बात चल रही है कि अब राज्याभिषेक हो जाना चाहिए, लेकिन कैकेयी जो है वो उनके कहने पर उनको वनवास होता है और अयोध्या कांड में बेसिकली वनवास हो ना हो इसमें प्रजा की इच्छा नहीं है, इस तरीके के उहापोह की घटनाएं हैं और इसी कांड में राम का वनवास होते हुए दिखाया गया है। उसके बाद आपका अरण्य कांड है। अरण्य कांड जो है वो जंगल से रिलेटेड है और ये जो जटायो शौर्यम है ना बच्चों, ये जो पार्ट है ये अरण्य कांड से ही संबंधित है। कैसे राम का वन गमन हुआ और वहाँ पर वो किस किस जगह पे गए, क्या क्या किया उन्होंने, किस किस राक्षस का वध किया, किस किस ऋषि से मिले, इस प्रकार की घटनाओं का जो है ना वो अरण्य कांड में वर्णन है। उसके अलावा अरण्य कांड में ही आपको शूर्पणखा का वर्णन मिलता है। वो बड़ी प्रसिद्ध सी शूर्पणखा जिसे आप रामलीला में जिसके नाक और कान कटने का प्रसंग सुनते हैं, वो वर्णन जो है वो अरण्य कांड में है। और इसी में उनका जो भाई है शूर्पणखा का, खर और दूषण, इनके वध की कथा मिलती है और इसी में आपके जटायु की कथा भी मिलती है। और यही वो है जहाँ पर अरण्य कांड में ही सीता का जो है हरण होता है। और आगे जो चौथा कांड है वो है किष्किंधा कांड। किष्किंधा कांड वो है जहाँ पर जो राम है वो सुग्रीव से और हनुमान से मिलते हैं, जहाँ पर वो उनको मदद करने के लिए पूछते हैं कि ऐसे ऐसे मेरी जो धर्मपत्नी है वो उनका हरण हो गया है, उन्हें ढूंढना है। और उस और वो खुद भी, सुग्रीव खुद भी परेशान है, तो कैसे राम जो हैं वो सुग्रीव से मित्रता करते हैं और मित्रता स्वरूप वो बाली का वध करते हैं। तो इस तरीके की कथा का वर्णन आपको किष्किंधा कांड में मिलता है। और सुंदर कांड जो है उसमें हनुमान के शौर्य का जो है, हनुमान के पराक्रम का वर्णन आपको मिलता है, जिसमें कैसे हनुमान जो है वो समुद्र को लांघते हैं और लांघने के बाद वो क्या-क्या करते हैं लंका में, किस प्रकार से लंका में आग लगाते हैं, इस प्रकार की तमाम जो कहानियाँ हैं हम लोगों ने राम जो रामायण हम टीवी में भी हमने देखा होगा, तो वो सारी जो घटनाएं हैं जो हनुमान से संबंधित हैं वो आपको सुंदरकांड में मिलता है। वहाँ पर ही हनुमान जो है वो सीता को देखते हैं और उनको बड़ी खुशी होती है, क्योंकि सीता को ढूंढने का एक बड़ा प्रसंग है कि क्या बड़ी मुश्किल से ढूंढा जाता है, तो वहाँ पर वो ढूंढ कर उनको वापस आते हैं। और फिर आगे युद्ध कांड है, नाम से ही समझ में आ रहा होगा युद्ध कांड मतलब जिस कांड में युद्ध किया जा रहा है राम और रावण के बीच में, और वो पूरा पूरा बहुत बड़ा कांड और बहुत बड़ा युद्ध का वर्णन है जिसमें दोनों पक्ष के लोग लड़ते हैं और रावण का पूरा जो कुल के साथ नाश जो है वो युद्ध कांड में होता है। और अंतिम कांड है उत्तरकांड, जिसमें राम जो है वापस अयोध्या जाते हैं अपना वनवास पूरा करके, और वहाँ पर वो दोबारा उनका राज्याभिषेक होता है। फिर सीता का जब त्याग और उसके बाद लव कुश की उत्पत्ति इत्यादि घटना जो है वो हमें उत्तरकांड में मिलती हैं।
जी, तो मैम ये तो आपने हमें बताया तुलसीदास वाल्मीकि के रामायण के बारे में, आपने बहुत ही अच्छे से हमें एक्सप्लेन किया। यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे, जैसे वाल्मीकि रामायण है और तुलसीदास की रामायण है, तो इन दोनों में क्या भेद है, हम ये आपसे जानना चाहेंगे, या फिर ये एक ही कथा है, ये हमें बताइए।
आ, ये ये बहुत अच्छा प्रश्न है। आ, हमारे बहुत सारे बच्चों के और शायद बड़े लोगों के बीच में भी ये शंका रहती है कि आ, क्योंकि रामायण से तो आज की आज के समय में केवल एक ही चीज़ जानी जाती है सामान्य तौर पे, वो है रामचरितमानस, जो कि तुलसीदास ने लिखा था।
हम्म। हम्म। जी। हम्म।
लेकिन तुलसीदास ने जो रामचरितमानस लिखा था वो पंद्रहवीं शताब्दी के में कभी किसी समय में पंद्रहवीं शताब्दी के आसपास लिखा था। और वाल्मीकि रामायण जो है वो राम के जब राम थे उस समय पर लिखा गया था, मतलब काफ़ी पुराना है, बिफोर क्राइस्ट है, ईसा ईसा पूर्व है। तो पहला तो ये बहुत बड़ा अंतर हो गया। दूसरा बहुत बड़ा अंतर ये है कि बहुत सारे घटना प्रसंग ऐसे हैं जो आपको वाल्मीकि रामायण में मिलते हैं और तुलसीदास ने जो रामचरितमानस लिखा है वो नहीं, उसमें नहीं मिलते हैं। और उसके अलावा तुलसीदास ने समय को देखकर, क्योंकि पंद्रहवीं शताब्दी में हमारी जो स्थितियां थी वो अलग थी, वो वो पिछले पुराने सालों की तरह तो नहीं थी, तो उसी के हिसाब से तुलसीदास ने कुछ कुछ घटनाएं बनाई हैं। जैसे लक्ष्मण रेखा का जो वर्णन है वो हमें वाल्मीकि रामायण में नहीं मिलता। तो कुछ कुछ ऐसी घटनाएं, कुछ कुछ ऐसे विचार जो हैं वो हमको अलग दिखते हैं। वाल्मीकि रामायण के काल में समाज जो है वो ज़्यादा स्वतंत्र दिखता है, ज़्यादा नैतिक दिखता है। और जब आप रामचरितमानस की बात करते हैं तो तत्कालीन समाज जैसा भी था उसको ध्यान में रखकर उसको लिखा गया है। तो ये मुख्य वर्णन है। और तुलसीदास खुद ही कहते हैं कि उन्होंने राम कथा का जो वर्णन है वो वाल्मीकि की कथा को आधार बनाकर लिखा है, ऐसा।
जी, तो मैम ये तो बड़ा बड़ा जो आपने भेद बताया कि किस किस तरह के भेद हैं, यहाँ पर हम आपसे जानना चाहेंगे, अगर हम रामायण की बात करें, उसमें प्रसंग है राम का वन में जाना, तो वो क्यों जाते हैं, आप हमें बताइए।
जी। जी जी। हाँ, ये भी है। तो बहुत सारे बच्चे सोचते होंगे कि या फिर ये जानते होंगे कि राम वन गए क्योंकि केकई ने उनका राज्य अभिषेक नहीं होने दिया दिया, ऐसा सोचते होंगे।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
आ, असल में बात ये थी कि केकई जो थी वो बहुत ही पराक्रमी थी और दशरथ के साथ एक बार युद्ध पर जाती हैं। तो युद्ध पर दशरथ जो है वो मूर्छित हो जाते हैं, बेहोश हो जाते हैं। तो उस समय केकई जो हैं वो उनकी प्राण रक्षा करती हैं। प्राण रक्षा के फलस्वरूप दशरथ उनसे कहते हैं कि मैं तुम्हें कोई भी वर, दो वर देने को तैयार हूँ। तो केकई को किसी चीज़ की आवश्यकता नहीं थी, वो कहती हैं समय आने पर महाराज मैं मांग लूँगी। तो दशरथ जो है वो आबद्ध हैं। किससे आबद्ध हैं? उनके दो वरों से। तो जब राम का राज्याभिषेक की बात होती है, केकई बहुत प्रसन्न होती है, केकई राम से बहुत प्रेम करती है, लेकिन मंथरा के भड़काने पर केकई के मन में बात यह आ जाती है कि अगर राम राजा बन गए तो राजमाता बनेंगी कौशल्या और मुझे कोई गिनने वाला नहीं होगा। इस तरीके का भाव केकई के द्वारा उनके दिमाग में डाल दिया जाता है और वो तब दशरथ से कहती हैं कि आपने जो दो मुझे वर देने की बात कही थी उसका समय आ गया है, आप मुझे दो वर दीजिए। पहला तो ये कि मेरा पुत्र भरत जो है वो राज सिंहासन को संभाले और दूसरा ये कि राम को चौदह वर्ष का वनवास मिले। तो हालाँकि कोई भी ये नहीं चाहता है, लेकिन राम अपने पिता के दिए हुए वरों, वर की मर्यादा रखने के लिए, धर्म की रक्षा करने के लिए, सत्य की रक्षा करने के लिए, क्योंकि उनके पिता ने वर तो दिए थे ना, तो उसकी रक्षा करने के लिए वो वन जाते हैं। तो ये ये कहानी इस प्रकार से है।
तो मैम ये तो बात हो गई क्योंकि उनके पिता ने वर दिया था तो उन्हें उसके धर्म की रक्षा करनी थी, तो यहाँ पर सीता उनके साथ क्यों बन जाती हैं?
जी। हाँ, तो यहाँ पे पहला सबसे बड़ा प्रश्न ये उठता है कि रामायण इतना फेमस क्यों है?
हम्म।
फिर तो प्रश्न ये होना चाहिए कि वाल्मीकि रामायण या राम कथा ऐसा कोई भी नहीं है इस संसार में, और अगर संसार बड़ा लगता हो तो कम से कम भारत और जो भारतीय संस्कृति से परिचित हैं जितने भी लोग, वो सभी राम कथा से क्यों परिचित हैं?
हम्म।
ऐसा क्या कर दिया राम कथा ने? तो उसका कारण यही है कि रामायण के अंदर जो भी जिसका धर्म है, जैसे पुत्र का धर्म है पिता की बात को मानना, उसी प्रकार से पत्नी का धर्म है पति के साथ अनुगमन करना। मतलब ऐसा पति जो सत्य मार्गी है, सत्य के मार्ग पर चल रहा है, उस सत्य के मार्ग पर अनुगामी होना, अपने पति के साथ सत्य का साथ देना। तो जो सीता जाती हैं राम के साथ, वो वो अपना पत्नी धर्म निभाते हुए जाती हैं। और इसी प्रकार से जब लक्ष्मण जाते हैं राम के साथ, वो अपना भाई का धर्म निभा रहे होते हैं, क्योंकि लक्ष्मण और जो राम है उनका प्रेम जो है वो बहुत ज़्यादा होता है।
जी।
तो वो अपने धर्म को की स्थापना करने के लिए लक्ष्मण और सीता दोनों जो हैं वो वो वन को जाते हैं।
हम्म। जी मैम, अगर हम इस पाठ के वापस इस पाठ पर आएँ और इस पाठ के जो चरित्र है जटायु, उनकी वीरता के बारे में हम आपसे जानना चाहेंगे मैम, कि उनके चरित्र के बारे में बताइए, उनकी वीरता के बारे में बताइए।
जी। जी। हम्म हम्म हम्म। जी जी जी। तो सबसे पहले हम पाठ में वापस आएँ, उससे पहले मैं पाठ तो बच्चों या तो पढ़ेंगे या फिर पढ़ा होगा।
पाठ जो है वो जटायु की शूरता और वीरता की बात करता है और जैसे कि मैंने अभी कहा, वाल्मीकि रामायण में हर जगह धर्म की स्थापना की बात की गई है। तो जैसे पति का धर्म, पुत्र का धर्म, पत्नी का धर्म, वैसे ही ये जो जटायु हैं वो दशरथ के पिता, जो दशरथ पिता हैं उनके मित्र हैं, मतलब राम के पिता के ये जो जटायु हैं वो मित्र होते हैं। और उसके अलावा जिस जगह पंचवटी में ये लोग ठहरे हुए हैं राम लक्ष्मण, वहाँ पर वो पक्षियों के राजा भी हैं। तो एक राजधर्म हो गया कि राजा को अब उसके जगह पर जो भी रह रहा है उसको उसकी रक्षा करनी चाहिए। तो वो जो रक्षा करते हैं तो वो राजधर्म को स्थापित करते हैं। उसके अलावा बच्चों, आपके लिए जो ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि जैसे जटायु अपने धर्म की स्थापना करने के लिए अपने प्राणों को त्याग देता है, जैसे राम अपने धर्म की त्याग, अपने धर्म को स्थापित करने के लिए अपना राज्य त्याग देते हैं और वन को जाते हैं, वैसे ही हम विद्यार्थी जो है ना, हम विद्यार्थियों का भी एक धर्म होता है। तो विद्यार्थी अपनी धर्म की स्थापना के लिए थोड़ा सा मनोरंजन या थोड़ी सी ऐसी चीज़ों को कम करके और केवल अपने विद्यार्थी धर्म पर ध्यान दे, तो ये ये भी एक प्रकार का धर्म है। तो इस पाठ से कहीं ना कहीं ये भाव भी मिलता है कि किस प्रकार से हमें अपने धर्म की स्थापना करनी चाहिए। वापस आते हैं पाठ की तरफ। तो ये जो पाठ है उसमें कथा वहाँ से शुरू होती है जहाँ से रावण जो है वो सीता को लेकर जा रहे हैं और सीता जो है वो चीख कर बोलती हैं कि देखिए ये रावण जो है वो मुझे लेकर जा रहा है और मुझे बचा लीजिए। मतलब उसमें एक बात और भी आती है जो आपके पाठ में नहीं है, वो कहती हैं कि शायद आप ना बचा पाएँ क्योंकि आप बूढ़े हैं और रावण जो है वो बहुत पराक्रमी है, तो आप राम और लक्ष्मण तक ये बात पहुंचा दीजिएगा कि ये ये रावण मुझे लेकर गया है। वो ये कहती हैं कि मतलब अगर अगर नहीं बचा पाते हैं तो। लेकिन आप देखिए जटायु को, उन्हें पता है, वो इसी आपके पाठ में एक श्लोक आता है जिसमें वो कहते हैं कि तुम, मैं बूढ़ा हूँ और तुम जवान हो, लेकिन फिर भी मेरे रहते हुए तुम सीता को नहीं लेके जा सकते हो, क्योंकि ये मेरा धर्म है कि मैं जो सीता है, जो नारी है, अबला है, जिस पर पर पुरुष अगर गलत नज़र डाल रहा है तो उसकी मैं रक्षा करूँ। तो इस प्रकार का भाव होता है। उसके अलावा एक बहुत ही सुंदर सा एक श्लोक है जो कि है कि निर्वतय मतिम नीचाम परदारा अभिमर्शनात्। बोलते हैं कि वो नीच मति वाले होते हैं जो दूसरे की पत्नी पर कुदृष्टि डालते हैं। इस प्रकार का जो भाव, इस प्रकार का उदात्त भाव जिसकी बहुत आवश्यकता भी है। हालांकि नाइन्थ क्लास के बच्चे छोटे होते हैं, लेकिन फिर भी वो ये समझते हैं कि अगर आप परदारा की बात कर रहे हैं, मतलब दूसरे की पत्नी की बात कर रहे हैं, तो आप ये भी समझिए कि दूसरे की कोई भी आ, कोई भी ऐसी चीज़ है जो आपकी नहीं है और वो किसी और की है, आपको उस पर भी नज़र नहीं डालनी चाहिए। इस प्रकार के प्रौढ़ प्रसंगों से बच्चों आप अपने जीवन के सामान्य चीज़ों से भी जोड़ सकते हैं और इनसे आप सीख कर बहुत आगे जा सकते हैं अगर आप इस भाव को भी पकड़ लें। और जटायु जो थे वो इतने पराक्रमी थे, इतने शक्तिशाली थे कि वो क्या करते हैं, वो अपने नाखून और जो उनकी चोंच होती है उससे रावण के साथ युद्ध करते हैं। और आप ये भी सोच रही होंगी कि जटायु तो बूढ़े हैं, वो क्या कर पाते हैं, तो वो उनका धनुष और उनके बाण इन, इनको तोड़ देते हैं।
उनके घोड़ों को मार देते हैं और उनका जो सारथी होता है उसको भी मार देते हैं। इस ये जो इनके बीच में युद्ध होता है, इन सब चीज़ों का रावण की इन चीज़ों का नाश हो जाता है। पर रावण बेहद पराक्रमी है और पराक्रमी होने के कारण अंततोगत्वा जटायु पराजित हो जाता है, लेकिन जो जटायु है वो रावण की बाएँ जो भाग है उसकी दस भुजाओं को एक तरीके से नाश कर देता है। नाश कर देता है मतलब काफ़ी उनको क्षत क्षत कर देता है। तो इस प्रकार के शौर्य का वर्णन, मतलब अगर आप छोटे हैं, अगर आपको लगता है कि आप आप में इतना पराक्रम नहीं है, तो आप कैसे हार ना माने और कैसे, देखिए शौर्य उसको कहते हैं किसी, अगर आप शक्तिशाली हैं, अगर आप में शक्ति है और सामने आपके कमज़ोर है कोई व्यक्ति, तो कमज़ोर के प्रति वीरता शूरता दिखाने से कुछ सिद्ध नहीं होता है। और फिर आप किसी को मार रहे हैं, आप अनैतिक काम कर रहे हैं, अनैतिकता का साथ दे रहे हैं, इस प्रकार के किए गए कामों में बच्चों शौर्यता वीरता इनका नाम नहीं दिया जाता। जो भारत में एक पुरस्कार दिया जाता है या फिर शूरता वीरता जिन इन इन शब्दों का प्रयोग किया जाता है वो हमारे सैनिकों के लिए प्रयोग किया जाता है।
हम्म।
और सैनिक वो जो भारत की सीमा की रक्षा करते हैं शत्रुओं से, उन्हें नहीं कहा जाता है जो गलियों में एक दूसरे को मारते हैं या अनैतिक काम करते हैं। तो ये जटायु की शूरता पाठ जो है वो आपके लिए कई प्रकार से उपयोगी है। एक तो ये कि आप अपनी ये जो राम कथा है जो कि भारत की है उससे जुड़ें, दूसरा ये कि आप ये समझें कि कैसे एक कम शक्तिशाली व्यक्ति जिसका मन शक्तिशाली हो, जिसकी अंतरात्मा शक्तिशाली हो, जो धर्म की स्थापना करने में जिसकी इच्छा हो कि मुझे ये जो गलत हो रहा है इसके इसके खिलाफ आवाज़ उठानी है, तो इस प्रकार से करने पर आप जो है आज तक भी उन जटायु को हम उस उनके बारे में आज भी हम आपस में बैठकर चर्चा कर रहे हैं। तो ये जो वीरता शौर्यता जो अच्छी चीज़ें हैं वो हमेशा लंबे समय तक रहती हैं। तो ये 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 इस पाठ का जो है वो वो संक्षेप भाव है।
जी। जी मैम, ये तो आपने बहुत ही अच्छे से हमें एक्सप्लेन किया।
जी
अभी भी हमारे पास तकरीबन पाँच मिनट का समय और शेष है।
जी बिल्कुल।
हम आपसे जानना चाहेंगे और किसी घटना प्रसंग के बारे में मैम, जिससे आप हमारे सभी बच्चों के साथ जो साझा करना चाहते हैं मैम।
हाँ, वाल्मीकि रामायण में तो बच्चों बहुत सारी घटनाएँ हैं जिससे कि हमारे प्यारे बच्चे बहुत कुछ सीख सकते हैं।
हम्म। जी। हम्म।
लेकिन यहाँ पर मुझे एक बहुत अच्छी घटना हनुमान की याद आ रही है, क्योंकि हनुमान में जो चंचलता है वो हमारे बच्चों में भी है। तो उस चंचलता को जोड़ते हुए मैं एक एक बात आपको एक कट एक बात बता रही हूँ। हनुमान जी को ये पता नहीं था कि वो जो समुद्र है उसको वो लांघ सकते हैं, क्योंकि समुद्र को लांघना तो एक बड़ा मुश्किल काम था। तो तब उनको ध्यान दिलाया जाता है कि भैया आप में वो ताकत है, आप आप पराक्रमी हो, और वो समुद्र लांघ जाते हैं। तो ये जो ये तो बहुत छोटी घटना घटना है जिसको मैंने बहुत बड़ा कर कर आपको नहीं बताया। इसमें आपके लिए जो ध्यान देने वाली बात है, सीखने वाली बात है कि आप जो बच्चे जितने भी हैं, आप सभी के अंदर एक एक जो पराक्रम है ना, वो आप सभी के अंदर अंतर्निहित है। तो इस प्रकार की और भी बहुत सारी छोटी छोटी घटनाएँ हैं वाल्मीकि रामायण में, जिनसे कि आप अपने जीवन को छोटी, जैसे कि एक ये हनुमान वाली के आप सभी के अंदर पराक्रम है, बस आपको ये रियलाइज़ करने की ज़रूरत है कि कैसे आपके अंदर ये है, और जैसे ही आप ये रियलाइज़ करते हैं कि मैं ये कर सकता हूँ, वैसे ही आप ये करते हैं। दूसरा एक और छोटी सी घटना है, जैसे कि सीता की खोज में जब सभी लोग परेशान हो जाते हैं और आ, क्या बोलते हैं, सब सोचते हैं कि अब हम नहीं ढूंढ पाएंगे, तो मैं मैं केवल अरण्य कांड के प्रसंग बता रही हूँ, वरना पूरा रामायण ऐसी बहुत सारी घटनाओं से भरा पड़ा है जिससे कि आप अपने जीवन में बहुत कुछ सीख सकते हैं। तो जब उन्हें लगता है कि वो सीता को नहीं ढूंढ पाएंगे तो वो बड़े दुखी हो जाते हैं और कहते हैं हम वापस नहीं जाएंगे सुग्रीव के पास, हम बिना काम किए अगर वापस जाएंगे, अपने दिए हुए टारगेट को पूरा किए बिना, लक्ष्य को पूरा किए किए बिना हम किस मुंह से जाएं। तो ये जो भाव है बच्चों, ये भाव विद्यार्थियों के लिए बहुत आवश्यक है, क्योंकि अगर आप एक विद्यार्थी होकर आपका एक टारगेट होता है कि आपको ये सब्जेक्ट पढ़ना है, समझना है, एग्ज़ाम के लिए तैयारी करनी है, या फिर आपका खेल का कोई टारगेट है, आप आप जो भी काम कर रहे हैं उसमें आपका एक लक्ष्य होता है। तो किस प्रकार से अपने लक्ष्य को, अगर वो लक्ष्य किसी कारण से पूरा नहीं हो रहा है तो थक हार के भागना नहीं है, उससे कैसे डटे रहना है, क्योंकि हम सभी जानते हैं कि हनुमान और जो उनके साथी थे वो डटे रहे, वापस नहीं गए, उन्होंने फिर भी प्रयास किया तो उनको सीता आखिर में हनुमान को ही सीता मिलती हैं। सबसे पहले वही खोज लगाते हैं और बताते हैं कि कैसे जो सीता हैं वो वहाँ पर रावण के जो वन है उसमें बैठी हुई है, वो सारी जो जानकारी है वो इन्हीं के द्वारा, हनुमान के द्वारा ही दी जाती है। तो ये एक और चीज़ हुई जिसको हमारे बच्चे जो हैं वो सीख सकते हैं। और इसके अलावा आपके और भी बहुत सारी घटनाएं हैं, अगर आप किष्किंधा कांड की बात करते हैं और या फिर आप अरण्य कांड की बात करते हैं, एक सबसे बड़ी बात तो यही है कि वाल्मीकि रामायण जो कि इतना पुराना है और आज भी उसकी प्रासंगिकता है, आप सभी अगर संभव हो, मुझे लगता है कि आप सभी को संक्षिप्त रामायण जो है वो ज़रूर पढ़नी चाहिए और जाननी चाहिए, जिससे आपको ये भी पता लगेगा कि आपकी संस्कृति का जो मूल है वो कहाँ से आया हुआ है, क्यों आपके यहाँ बड़ों को आदर दिया जाता है, क्यों आपके यहाँ बड़ों की बात मानी जाती है, क्यों आपके माता पिता कहते हैं झूठ नहीं बोलना चाहिए। ऐसी बहुत सारी बातें जो आप अपने जीवन में घटित होते हुए देखते हो, आपको ये महसूस होगा कि ये सारी बातें जो हैं वो कहीं ना कहीं वाल्मीकि रामायण में वर्णित हैं। और क्योंकि ये बहुत पुराना ग्रंथ है और तब से ये चला ही आ रहा है, किसी अन्य अन्य भाषा में ये कथा चलती आ रही है और ये ग्रंथ भी अभी भी है, इसको पढ़ते हैं, सीखते हैं, तो ये हमारी संस्कृति का इतना अभिन्न हिस्सा बन गया है कि जहाँ तक आप आप जिस भी राज्य के हों, जिस भी धर्म के हों, जिस भी जाति के हों, ये रामायण और भगवत गीता दो ग्रंथ ऐसे हैं जो आपको अपने कल्याण के लिए, रामायण आपको आपके संस्कृति को जानने के लिए और भगवत गीता आपके भारत देश की आध्यात्मिकता को जानने के लिए इनके संक्षिप्त रूप को ज़रूर पढ़ना चाहिए। जी।
जी, तो मैम और जाते-जाते कुछ और बात है जो आप हमारे सभी विद्यार्थियों के साथ साझा करना चाहेंगी? अगर आप इन ग्रंथों की बात कर रही हैं, अगर हम रामायण पढ़ने की ही बात करें तो कुछ और बताना चाहेंगे आप?
जी। हाँ, मैं एक बात और बताना चाहूँगी कि ये ये बात पता नहीं बच्चों को कितना अच्छे से आइडिया है या नहीं है, कि मैं आपको ये ज़रूर बताना चाहूँगी कि जब राम को वनवास हो जाता है तो भरत को राज्य की बात होती है तो भरत राज्य लेते नहीं हैं।
हुँ।
भरत राज्य इसलिए नहीं लेते हैं क्योंकि उन्हें ये भाव होता है कि ये राज्य मेरा नहीं है, मैं सही उत्तराधिकारी नहीं हूँ। मैं सही उत्तराधिकारी क्यों नहीं हूँ? क्योंकि राम कथा में ये स्पष्ट है कि राम के अंदर वो सारे गुण थे जो एक राजा होने के लिए होने चाहिए, जो जो सारे गुण एक व्यक्ति के अंतर्गत अंदर होने चाहिए। तो वो इस चीज़ को समझते हैं और वो वो सत्यता के साथ वो जाते हैं वापस राम से और कहते हैं कि आप वापस चलिए, गलती हो गई है, यहाँ पर आपको इस तरह से कहा गया है।
हुँ। हुँ। जी।
लेकिन राम कहते हैं कि नहीं, मैं प्रतिबद्ध हूँ, किसके साथ? वचनों के साथ प्रतिबद्ध हूँ, इसीलिए मैं वापस नहीं जाऊँगा। और फिर भरत जो है धर्म की रक्षा करने के लिए अपने भाई के पैरों के जो उस टाइम पे शूज़ चलते थे जिनको खड़ामू बोलते हैं, वो वो लकड़ी के जो जूते होते थे जो पहने जाते थे, उनको लेकर जाते हैं और राजगद्दी पर उनको रखते हैं चिन्ह के स्वरूप।
हुँ, हुँ।
जैसे कभी आपकी मम्मी चली जाती होंगी कहीं पर मामा के यहाँ पर, तो आप अपनी मम्मी के कपड़े देखकर माँ का स्मरण करते हैं, बस वही स्मृति चिन्ह के रूप में वो उन्हें रखते हैं और वो खुद झोपड़ी के अंदर रहते हैं।
जी। जी।
और ये बहुत बड़ी बात है कि वो इसका फ़ायदा नहीं उठाते हैं और कैसे वो सही जो जिसका अधिकारी है वो सही चीज़ पर फोकस करते हैं।
हुँ।
तो ऐसी रेणु जी, ये तो आप पूरा दिन बातें करते रहिए इस विषय में, तो इतनी सारी बातें हैं जो हमारे बच्चों को, नए बच्चों को ख़ास तौर पे सीखने की ज़रूरत है, क्योंकि ये बड़ा दुख दुखद है कि हमारे जो नए बच्चे हैं वो हमारी जो संस्कृति है उससे थोड़े से विमुख होते जा रहे हैं और पाठों को केवल पाठों तक रखते हैं, मतलब पाठ पढ़ा, संस्कृत पढ़ी और व्याख्या पढ़ी, एग्ज़ाम दी और ख़त्म।
बहुत सारे जी। हुँ। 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 हुँ, हुँ। जी। तो फिर भूल गए। जी।
तो बहुत अच्छा होगा अगर बच्चे जो हैं वो पाठों में अंतर्निहित जो संदेश है उसको अपने जीवन में उतारने का प्रयास करें।
हुँ। जी, बिल्कुल।
जी,
और जैसे हमारे एक्सपर्ट ने कहा कि आप इन संदेशों को अपने जीवन में उतारने का प्रयास ज़रूर करें। अभी मैम समय बिल्कुल इजाज़त नहीं दे रहा है कि ये सत्र हम आगे बढ़ाएं, लेकिन हम आपको बहुत-बहुत धन्यवाद करते हैं संगीता जी कि आप स्टूडियो आए और आपने हमारे न-, नवी कक्षा के विद्यार्थियों को इतने अच्छे से पाठ समझाया।
धन्यवाद, धन्यवाद।
आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। और अपने सभी देखने वालों को हम कहेंगे कि एक छोटे से ब्रेक पे जाएंगे हम, लेकिन ब्रेक के बाद अपने एक और लाइव फोन इन प्रोग्राम के साथ हाजिर होंगे जो कि नाइन्थ स्टैंडर्ड के साइंस के स्टूडेंट्स के लिए है। टॉपिक है matter is our matter in our surroundings. इस टॉपिक पे बात की जाएगी, लेकिन जाने से पहले एक ज़रूरी सूचना हम आपके साथ साझा करना चाहेंगे।
NCERT textbooks for 2023-24 are available throughout the country. These textbooks may be purchased directly from NCERT sales counter located at New Delhi, Ahmedabad, Bengaluru, Kolkata and Guwahati. These sales counter will be functional on all the weekdays including all the gazetted holidays, Saturdays and Sundays as well from 9:30 a.m. to 6 p.m. You may also place order for the books online from our website, that is ncertbooks.ncert.gov.in, and these books, uh, will be delivered at your doorstep with no delivery fees. And if you want the soft copy of the books in PDF version, in that case it can also be downloaded for free from NCERT, ePathshala website, Diksha and from mobile app as well. Please visit the website ncert.nic.in to know more about the authorized vendor. अभी फिलहाल मुझे रेणु भट्ट को दीजिए इजाज़त। आप बने रहिए ए विद्या चैनल्स पर। नमस्कार।